Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं को new house. तो दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं लाइन से new house यहाँ पर बनाए जा रहे हैं, जो कि house यहाँ पर बिल्कुल बनकर कंप्लीट हो चुके हैं। house यहाँ पर रेडी टू मूव हो चुके हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं house का बाहरी फ्रंट लुक, जिसमें आप देख सकते हैं टेक्सचर वगैरह किया गया है एंड कलर वगैरह यहाँ पर काफ़ी अच्छा किया गया है। तो दोस्तों, आइए मैं अंदर से आपको house दिखा देता हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं बाहर का जो मेन एंट्री गेट है वो आपको स्टील का गेट यहाँ पर देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको जंग वगैरह की कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं रहती। एंड दोस्तों, जो हमारा पोर्च एरिया है यहाँ पर देख सकते हैं, जीने के नीचे आप आराम से अपनी बाइक वगैरह यहाँ पर पार्क कर सकते हैं। जीने के नीचे भी आपको पानी की मोटर यहाँ पर लगी हुई देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों, थोड़ा अंदर जाने के बाद दोस्तों ये रहेगा हमारा एक और गेट, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये रहेगा हमारा डाइनिंग और हॉल एरिया। जी हाँ दोस्तों, ऊपर की तरफ आपको फोर सीलिंग की डिज़ाइन देखने को मिल जाती है। जस्ट इसके लेफ्ट साइड में दोस्तों आपका रहता है यहाँ पर फर्स्ट बेडरूम। यहाँ दोस्तों ये रहेगा हमारा फर्स्ट बेडरूम, जिसमें आप देख सकते हैं डिफरेंट टाइप के आपको फोर सीलिंग की डिज़ाइन देखने को मिल जाती है। लाइट वगैरह बिल्कुल यहाँ पर कम्प्लीटली लगा कर दी जा रही है। कलर वगैरह का भी पूरा काम है। एंड दोस्तों वेंटिलेशन के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर विंडो दी गई है। विंडो में भी आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर स्लाइडिंग वाली विंडो दी गई है। इसके अंदर भी आप दोस्तों देख सकते हैं मच्छर जाली भी लगा कर दी गई है, ताकि आपको प्रॉपर वेंटिलेशन यहाँ पर मिलता रहे। तो दोस्तों ये हो गया हमारा फर्स्ट वाला बेडरूम, जिसमें वेंटिलेशन के लिए यहाँ पर विंडो दिया गया है। कलर वगैरह पूरा काम यहाँ पर कंप्लीट है। ऊपर की तरफ आपको अच्छी खासी फोर सीलिंग की डिज़ाइन देखने को मिल जाती है और लाइट वगैरह यहाँ पर बिल्कुल कंप्लीट है। एंड दोस्तों मटेरियल में भी आप देख सकते हैं जो यहाँ पर लाइट कनेक्शन के जो यहाँ पर बटन वगैरह दिए गए हैं वो आर आर कंपनी के यहाँ पर लगा कर दिए गए हैं, जिससे कि आपको बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों ये तो हो गया हमारा फर्स्ट वाला बेडरूम है। एंड दोस्तों ये रहेगा हमारा हॉल एंड डाइनिंग एरिया, जिसमें आप देख सकते हैं सामने की तरफ जो हमारी दीवार है उसके ऊपर भी काफ़ी अच्छा यहाँ पर डिज़ाइन दिया गया है टेक्सचर वगैरह से। एंड दोस्तों ये तो हो गया हमारा पूरा का पूरा हॉल और डाइनिंग एरिया। तो दोस्तों जस्ट इसके सामने की तरफ मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, ऊपर की तरफ फोर सीलिंग है, इसमें भी लाइट वगैरह बिल्कुल कंप्लीट कर कर दी जा रही है। और दोस्तों सामने की तरफ आपको अटैच में लेट और बाथ यहाँ पर दिया गया है। जहाँ दोस्तों ये रहेगा हमारा अटैच में लेट और बाथ। लेट बाथ में भी आप देख सकते हैं वेंटिलेशन के लिए विंडो दिया गया है, शावर वगैरह सब कुछ है, गीजर वगैरह के भी यहाँ पर कनेक्शन बिल्कुल कंप्लीट है। नीचे से ऊपर तक यहाँ पर टाइल्स का यूज़ किया गया है। मटेरियल भी आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा यहाँ पर मटेरियल का भी यूज़ किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो इसमें लेट और बाथ का स्पेस है वो भी काफ़ी बड़ा आपको देखने को मिल जाता है। स्पेस भी आप देख सकते हैं। एंड नीचे यहाँ पर प्रोडक्ट भी देख सकते हैं, जैसे कि आपके सामने क्वालिटी आपको आप यहाँ पर देख सकते हैं बेस्ट क्वालिटी यहाँ पर लगाए गए हैं। तो दोस्तों ये तो हो गया हमारा अटैच में लेट और बाथ, जिसमें आपको वो स्पेशल एरिया भी देखने को मिल जाता है। आइए दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों हमारा यहाँ पर सेकंड वाला बेडरूम। जी हाँ दोस्तों, ये रहेगा हमारा सेकंड वाला बेडरूम। इसमें भी देख सकते हैं डिफरेंट टाइप की फोर सीलिंग की डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाती है। लाइट वगैरह बिल्कुल यहाँ पर कंप्लीट कर कर दी जाएगी। कलर वगैरह भी यहाँ पर हो चुका है। एंड दोस्तों, इसके अंदर आपको मिलेगा अटैच में वार्डरोब। जी हाँ दोस्तों, इस वाले बेडरूम में आपको वार्डरोब मिलेगा, जिसके अंदर आप देख सकते हैं फर्नीचर का पूरा काम भी यहाँ पर कंप्लीट कर कर दिया जा रहा है। सामने की तरफ आपको अच्छे डेकोरेशन टाइप में यहाँ पर फ्रंट डिज़ाइन वाली यहाँ पर दीवार भी देखने को मिल जाती है। एंड दोस्तों, सेकंड बेडरूम में भी आपको अटैच में लेट और बाथ का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। देख सकते हैं यहाँ पर वेंटिलेशन स्पेस है और स्पेस भी आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाता है। वेस्टर्न लेट आपको इसमें लगा हुआ मिल जाएगा। तो दोस्तों, ये तो हो गया हमारे नीचे नीचे का पोर्शन, जिसमें आपको दो बेडरूम और दो लेट और बाथ यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। जस्ट दोस्तों, इसके यहाँ पर बाहर आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं वो स्पेस एरिया रहेगा, जिसमें भी आप देख सकते हो बेस्ट क्वालिटी के यहाँ पर प्रोडक्ट लगा कर दिए जाएँ। डोर वाइजर में भी आप देख सकते हो, डोर में भी आपको फोर सीलिंग की यहाँ पर डिज़ाइन देखने को मिल जाती है वुडिंग वाली। एंड दोस्तों, ये रहेगा हमारा फुल्ली मॉड्यूलर ओपन Kitchen. जी हाँ दोस्तों, इसमें आपको देख सकते हैं आपको यहाँ पर मॉड्यूलर Kitchen का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। टाइल्स वगैरह भी यहाँ पर लगा कर दी जा रही है। प्लेटफॉर्म भी आपको ग्रेनाइट का यहाँ पर मिल रहा है। एंड दोस्तों, वॉश एरिया भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों, मटेरियल भी देख सकते हो, बेस्ट मटेरियल का यहाँ पर यूज़ किया गया है। एंड दोस्तों, ये रहेगा वेंटिलेशन एरिया, जो कि हमारे सेकंड वाले बेडरूम और लेट और बाथ में ओपन होगा, जिससे कि हमारे house के अंदर किसी भी तरह की कोई भी यहाँ पर सीलिंग का प्रॉब्लम आपको नहीं रहेगा। यहाँ दोस्तों, इसमें भी ये देख सकते हैं आपके अपने रूम में यहाँ पर कूलर वगैरह लगा सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा स्पेस आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों, बात करी जाए house के Plot size की, तो house का Plot size है बीस बाई चालीस, जो कि पूरा आठ सौ Square Feet होता है। दो लेट बाथ, दो बेडरूम आपको यहाँ पर मिल रहे हैं और एक Kitchen आपको यहाँ पर मिल रहा है। हॉल और डाइनिंग एरिया भी देखने को मिल जाता है। जीना भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, मॉडुलर जीना आपको देखने को मिल जाएगा। स्टील की रेलिंग यहाँ पर लगा कर दी जा रही है। ब्लैक ग्रेनाइट का यूज़ किया गया है, जिससे कि आपका जीना बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक में देखने को मिल जाता है। दोस्तों, आप उसकी पूरी डिटेल्स मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, अच्छे से आप वहाँ पर पूरी डिटेल्स पढ़ लें। एंड दोस्तों, मैंने लोकेशन वगैरह भी वहाँ पर दे रखी है। कॉलोनी आपको अप्रूव्ड देखने को मिल जाती है, रजिस्ट्री पट्टा कंप्लीट मिल जाएगा। house के ऊपर नब्बे परसेंट तक लोन मिल जाता है। house के यहाँ पर डिमांड प्राइस मात्र पैंतीस लाख रखी गई है। house के बाहर देख सकते हैं तीस फीट चौड़ा सीसी रोड भी मिल जाता है। UIT approved colony है, जल्द से जल्द कॉन्टैक्ट करें। कुछ ही house यहाँ पर बचे हुए हैं।